हम सभी को हमेशा अपने skills पर काम तो करना ही चाहिए, मगर उसे परमानेंट नहीं मान लेना चाहिए। कोई भी स्किल आपने अगर सीख ली है तो ये मत मान के चलिए इससे मैं पैसे कमा रहा हूं, इससे मुझे ग्रोथ मिल रहा है तो ये परमानेंट है। नहीं, उसको हमेशा अपडेट करते रहने की जरूरत है। अगर आप उसको अपडेट नहीं करेंगे तो कम होता चला जाएगा। उसको बढ़ाते रहने की जरूरत है, बेटर को बेस्ट बनाने की जरूरत है। क्या कहना चाह रहा हूं मैं, मैं एक कहानी से समझाता हूं। एक व्यक्ति था जिसने सोचा कि मैं एक व्यापार शुरू करता हूं। ज्यादा धन नहीं था उसके पास, तो उसने दुकान खोलने का सोचा। सोचा रिटेल करूंगा, थोड़ा बहुत डिस्ट्रीब्यूशन भी करूंगा। गया बाजार में, जुलाई का महीना था, देखा बाजार तिरंगों से पटा हुआ है, भारत का राष्ट्रीय ध्वज उससे पटा पड़ा है। उसने सोचा क्यों ना तिरंगों का बिजनेस किया जाए, पूरी दुनिया बिजनेस कर रही है, सबको ग्रोथ मिल रहा है, मुझे भी मिलेगा। इसने तिरंगे खरीद के लाया, दुकान में बेचना शुरू किया। अगस्त का महीना स्टार्ट हो गया था, स्वतंत्रता दिवस आने वाला था। जम कर सेल हुई, इतना सेल, इतना प्रॉफिट कि उसको मजा आने लगा। लगभग 12 तारीख 13 तारीख के आसपास का समय था, सारा स्टॉक खत्म। इसको लगा और लाने की जरूरत है, इतना बढ़िया मुझे मार्जिन मिल रहा है, इतना बढ़िया सेल हो रही है। बाजार गया, जितना लास्ट टाइम लाया था उससे ज्यादा तिरंगा खरीद करके और ले आया। होना क्या था, इसकी भी सेल उतनी ही ज्यादा हुई। 14 तारीख तक तो इतनी सेल हुई कि इसको बेचते बेचते थक गया। हमारा स्टॉक ज्यादा लाने के वजह से स्टॉक कितना था कि कितना भी बेचे बिकेगा कितना, उसकी भी एक लिमिटेशन होती है। 15 तारीख आई, स्वतंत्रता दिवस लोग मनाने लगे, सेल गिरना शुरू हो गया। 16 तारीख को एक भी तिरंगा इसका नहीं बिका। 17 तारीख, 18 तारीख, महीने में कोई एक आध बंदा आ जाए किसी वजह से, किसी को कोई स्कूल में बच्चे को कोई जरूरत हो, किसी तरह का कोई सांस्कृतिक प्रोग्राम हो या कोई और वजह हो, लोग तिरंगा खरीदने के लिए आ जाते थे। इसको समझ नहीं आ रहा था ये हो क्या रहा है, इतना बढ़िया ग्रोथ, इतना बढ़िया मार्जिन, इतनी अच्छी सेल, और अभी जाकर के सेल पिट गई, ऐसा क्यों हुआ? मुझे बताने की जरूरत नहीं है इससे क्या गलती हुई। तिरंगे के सेल साल में 2 बार होती है, एक 26 जनवरी को, एक 15 अगस्त को, तो उसके आसपास की एक महीना पहले से और उस तारीख तक होती रहती है, बाद में होने की उम्मीद थोड़ी कम हो जाती है। यही इसके साथ भी हुआ। कोई भी व्यक्ति यदि इस तरह के बिजनेस में है जहां पर एक ही बार साल में वो त्योहार आता है, तो उसकी सेल एक पार्टिकुलर डेट से लेकर के उस डेट तक होगी। कोई राखी का बिजनेस कर रहा है, कोई पिचकारी का बिजनेस कर रहा है, तो बहुत ही पार्टिकुलर बिजनेस में उतर आया है, तो उसमें ग्रोथ जो है एक पार्टिकुलर टाइम पर मिलकर फ्रेम में आकर के ही मिलेगा। ये मुझे समझाने की जरूरत नहीं ये कैसे बिजनेस चलता है।
मगर गलती क्या हुई इस व्यक्ति से? इसने बिजनेस सही चुना, मगर इसने अपने आप को अपडेट नहीं किया, इसने अपने आप को स्किल को नहीं बढ़ाया। इसने एक बार देखा कि बाजार में इसकी डिमांड है, उसने उस, उस चीज को खरीद लिया और उसी पर बिजनेस करना शुरू कर दिया। कहीं आप भी तो ऐसा नहीं कर रहे हैं अपने जीवन में? कोई एक ऐसी स्किल जिससे आज आप बहुत धन कमा रहे हो, कुछ ऐसा गुण, कोई ऐसी क्वालिटी जिससे आप बहुत पैसा छाप रहे हो और उसी के भरोसे बैठे हुए हो, उसी के भरोसे आप सोच रहे हो कि इससे मेरी जिंदगी कट जाएगी। कुछ ऐसा हो जाए, कुछ ऐसा सराउंडिंग्स चेंज हो जाए, सिचुएशंस बदल जाए, उस स्किल की कीमत खत्म हो जाए, तो क्या करेंगे आप? नोकिया का एग्जांपल देता हूं आपको। नोकिया जब इंडियन मार्केट में, फिनलैंड की कंपनी थी, जब इंडियन मार्केट में वो बिजनेस कर रही थी, एक ऐसा समय था तो उसने कैमरेज को रिप्लेस कर दिए थे, मोबाइल का लीड करता था, 79% का मार्केट लीडर था एक जमाने में नोकिया। धीरे धीरे उसने अपने आप को बदलना नहीं स्वीकार किया, दूसरी कंपनीज एंटर किया और नोकिया को साफ कर दिया, बिक गई कंपनी। मुझे बताने की जरूरत नहीं और क्या-क्या हुआ उसके साथ। उसी तरह से एक जमाना था जब पीटर इंग्लैंड, फिनलैंड की कंपनी है पीटर इंग्लैंड, अब उसको आदित्य बिरला ने खरीद लिया है, अब उनकी कंपनी हो गई है। तो मगर जब वो फिनलैंड की कंपनी थी, जब इंडिया में पीटर इंग्लैंड एंटर किया था, बहुत बुरी तरह से पिटे थे उनके शर्ट्स। क्यों पिटे थे? सिर्फ एक छोटी सी गलती के वजह से। इंडियन का एक पैटर्न होता है कपड़े पहनने का। इंडियन अपने शर्ट में लेफ्ट साइड में एक पॉकेट रखना पसंद करते हैं, शर्ट्स में स्पेशली। मगर जब फिनलैंड में ऐसा कॉन्सेप्ट ही नहीं था, वहां पर शर्ट पहने जाते थे नॉर्मल तरीके से, कोई बिना, जैसे टी शर्ट लोग पहनते हैं जिसमें कि पॉकेट नहीं होता है। वो लोग इंडिया आए और लोगों ने कहा कि नहीं, विदाउट पॉकेट का शर्ट हमें एक्सेप्ट नहीं। कंपनी ने पूरा पूरा मार्केटिंग रिसर्च दोबारा से किया, अपना वाइंड अप किया बिजनेस को, रीमार्केटिंग करके दोबारा एंटर किया विथ पॉकेट। अगर आपको उस जमाने का एड याद हो पीटर इंग्लैंड का, तो दोबारा उन्होंने अपने कैंपेन में पॉकेट दिखाया था जिसमें पेन रखते हुए एक व्यक्ति अपना पेन लेता है और पेन निकाल करके उसमें सिग्नेचर करता है। सिर्फ दिखाने की कोशिश से देखिए पीटर इंग्लैंड दोबारा आया है पॉकेट के साथ। उसके बाद आदित्य बिरला ने इसको खरीद लिया, आदित्य बिरला की आज कंपनी है। मगर मैं इससे कहना यह चाह रहा हूं, अपने आप में अगर थोड़े थोड़ी चीजें हर देश के हिसाब से, हर सराउंडिंग के हिसाब से, हर व्यक्ति के हिसाब से चीजें बदलती चली जाती हैं, बदलती रहती हैं। व्यापार कोई भी आप करते हो, हर देश के हिसाब से। मैकडोनल्ड्स का भी आप जानते ही होंगे क्या किया था, जब इंडिया में मैकडोनल्ड्स एंटर किया था तो बीफ बेचता था, बीफ बर्गर बेचता था, बहुत बुरी तरह पीटा था, क्योंकि इंडिया का एक कॉन्सेप्ट ही नहीं है, भारतीय नहीं खाते हैं। खासतौर पे एक जाति कैसी है जो उसको माता मानती है और उसको खाना हमारे यहां धर्म के विरुद्ध है, आप वो बेचोगे तो कैसे सर्वाइव करोगे। तब उसके बाद इन्होंने दोबारा आलू टिक्की बर्गर लेके आए थे और जमकर हिट हुआ इनका आलू टिक्की बर्गर। आज इनका फ्लैगशिप है वो, सबसे ज्यादा बिकने वाला बर्गर जो है इंडिया में इनका आलू टिक्की बर्गर है। मगर विश्व के किसी भी देश में मैकडी आलू टिक्की बर्गर नहीं बेचता है, इंडिया के लिए स्पेशली उस पर काम करता है वो।
समझ आ रहा है मैं क्या बोलना चाह रहा हूं? skills आपको बदलनी होंगी, इंप्रूव करनी होंगे, नया सीखते रहना पड़ेगा, नया करते रहना पड़ेगा, इंप्रूव अपने आप को करते रहना होगा, अपडेट अपने आप को करते रहना होगा। अगर आप किसी व्यापार में हैं और आपका व्यापार बहुत अच्छा चल रहा है, बिल्कुल डाइवर्सिफाइड बिजनेस में उतर आइए, उस बिजनेस से उसको चलने दीजिए, वो आपको ग्रोथ दे रहा है, मगर उसके साथ एक अल्टरनेट बिजनेस रखिए। इस पेंडेमिक के टाइम पर जो लोग एफएमसीजी में थे, जो फार्मा में थे, बहुत अच्छा ग्रोथ किया। मगर वही लोग यदि जीवन भर, अगर मान लीजिए कोई अगर पेट्रोलियम की कंपनी कहता है मैं जीवन भर पेट्रोल बेचूंगा और कुछ अपने अंदर चेंज करने के लिए मैं तैयार नहीं, क्योंकि पेट्रोल की डिमांड कभी खत्म नहीं होगी। पेंडेमिक के टाइम पर उसने देख लिया, वैसे से बहुत सारे गल्फ कंट्रीज जिनकी हालत खराब हो गई क्योंकि डिमांड ही नहीं थी, गाड़ियां चल ही नहीं रही थी, हर जगह लॉकडाउन था। सीखिए, बड़े बिजनेसमैन से सीखिए, बड़े रिसर्चर्स से सीखिए, नए नए प्रयोग देखिए, खूब पढ़िए, नया सीखने के लिए तैयार रहिए, अपने आप को बदलने के लिए तैयार रहिए, skills सीखते चले जाइए, अपडेट करते चले जाइए। बदलेंगे, इंप्रूव करेंगे, सीखेंगे, आपको कोई पिछाड़ नहीं सकता, आपको कोई नीचे गिरा नहीं सकता। आप बढ़ते चले जाएंगे, इंप्रूव करते चले जाएंगे। चलिए, उम्मीद करता हूं अच्छा लगा होगा आज का सेशन। मिलता हूं बहुत ही जल्दी नए वीडियो नए एनर्जी के साथ। Have a great day.